आम शान्ती आज 18 एप्रिल 2023 हम सुन रहे हैं शाकार हिंदी मुरुली आज के महावाईकों इस महावाईकों में बाबा बोले मीठे बचे आधा कल्पो माया ने तुम्हें बहुत होईरान किया है अब तुम बाब की शरण में आये हो तुम्हें बाब से सच्ची प्रित रखकर माया जीत जगजित बनना है प्रश्ण संगम यूग पर भगवान को भी कौन सी महनत करनी पड़ती है उत्तर आत्मा रुपी मेले कापरों को साफ करने की महनत करनी पड़ती है तुम बच्चे बाब के पास आये हो ना अपने पापों का खाता साफ करने जितना देही अभिमानी बन बाब को याद करेंगे उतना बिकौर माजित बनते जाएंगे अगर बुद्धी का योग बाप के सिवाय और किसी के संग जोरा तो भश्माशूर बन जाएंगे इसलिए स्रिमत पर चलते रहो आज का गीत ओम नमस्षिवाया ओम शांति तुम बच्छों ने सहारा लिया है न बाप का अथोबा बाप की सरण में आये हो यह स्मर्ति तुम्हारा सदा सरवधा रहना चाहिए यह कोई लौखिक बाप नहीं यह है परलोखिक बाप तुमको माया ने आधा कल्प तौँग किया है न तुम बच्छे ही जानते हो यह है दुखदम आशुरी दुनिया कलप कलप तुम बच्चे बाप के पास आकर शरन लेते हो तुम शरनागोती हो माया ने महंद दोखी बनाया है तुमहरी जो भी इज़त थी वो माया ने बरबाद कर दिया है यह तुम बच्चे ही जानते हो जब मुनिश्य दोखी होती है न तो जाकर दूसरे के पास शरन लेती हैं ये दुनिया का नियम है यहां भी यहां तुम भी आधा कल्प से माया की शरन में थे जिसकी शरन में अब तुम आए हो वो बेट आत्मों को समझाते हैं वो तुम्हारा पिता परमात्मा दुनिया वाले नहीं जानते कि हम कपसे दुखी बने हैं कैसे दुखी बने हैं हम सर्गों के फूल थे ना फिर माया कैसे आकर के काटा बना दिया यह अभी तुम बच्चे समझ सकते हो जब तुम स्टुडेंट बन चुके हो जब तुम ब्रम्हन बन चुके हो परमात्मा से ज अलग तेरे तुम्हारी क्रिपा से हमारा सुक धनेरे हम आपकी सरन में आये हैं तो बच्चा का यह अनबब होता है हमारी रक्षा करो हे प्रभो तो इस माया रावन से हमें सुक का दुनिया में ले चलो यह तुम्हारी मुख से आता है परमपिता परमात्मा तुम्हारी इतना शरन देता है जो तुम खुशी से गदगद हो जाते हो वरबर अब तुम बच्चों को माया से मुक्तकर शर्गों की मालिक बना रहे है परमपिता परमात्मा माया ने तुमको बहुत तौंग किया है ना भगवान को भगवान को भग तो याद ही तब करते है जब कि तौंग होते है है तो ड्रामा उनुशर जो सर्गों के थे उन्हों को ही माया दुश्मन मना दिया यो कोई भी नहीं जानते कि आधा कल्पों की ही माया दुश्मन है धाई हाजर सल तुमें बहुत परिशान किया तुमें कुरी तिल्ल बना दिया यो बरी गुज्चो बात है बास्तुब में तुमें इस समझने का है आधा कल्पों से तुम बहुत याद करते आए हो कि हम इस आफते से कैसे छुटे तुम फेल करते हो बार बार पर मात्मा को तुम पकारते हो लेकिन बीड़ी को तुम समझते नहीं हो बाबा आकर हमको आपना बना करके शर्गों का बर्षा देते है तुम सब इस समय रिफ्यूजी हो आज कल रिफ्यूजी बहुत बनते है जाकर एसलम अथवा शरन लेती है सरकार भी उसको शरन देती है तुम जानते हो माया ने भारत को बहुत दुखी बना दिया है भारत में जब सर्गों था ना तो देवी दवता बहुत सुकी थे यो यूरूपियन लोग भी जानते है कि भारत बहुत प्राचीन देश है अब हम लोग नहीं थे तो स्विप भारत ही था ये मानते है और शास्टों में भी है प्राचीन भारत बहुत माला मल सुकी था जिसको ही सर्गों कहते है हैबिन कहते है तो पांच आजर बर्शों की तो बात है अभी तो वही भारत कांगाल कोरी तुल्ल बन गया कितना अफसूस का बात है किसने बनाया ये बात तुम नहीं जानते हो माया रावन ने बनाया परमपिता परमात्मा करके ये खुलम खुला बात करते है आधा कलपो से भारत गीटते गीटते अब कोरी तुल्ल हो गया है बाबा कहते है आधा कलपो से तुमको माया ने हैरान किया है बच्छे अब तुम इसलम मांगते हो भगवान आओ हम आप पर बली हार जाए तुम जैसे कहोगे हम ऐसा ही मनने वाले हैं भारत को फिर से हीरे जैसा परमपित परमात्मा ही बनाते हैं इसलिए भगतो भगवान को याद करते हैं ही इस शरन लो कहती भी है ना लाज रखो कृपा करो आप रहम दिल हो ना आप दया का शागर हो फिर कहो देते हैं शर्बो बेपी तो ये तो और्थो अनर्थो हो गाया ना इसको धर्मगलानी कहा जाता तुम जानते हो माया ने आधा कल्पों से बिलकुल ही गिरा दिया है बाबा के एते हैं बच्चे कल्पों कल्पों ऐसे जब भारत और धाम से लटके आता हूँ तुम्हे रक्षा करने के लिए नाया धर्मों प्रतिष्टा करने के लिए अपने धर्मों को तुम नहीं जानते हूँ कितना तुम कांगाल बन गए हो माया रावन कैसे तुम्हे बैशाहारा बना दिया, यह है भावी, यह ड्रामा में नोद है, जब धर्म लोफ हो जाए, तो अब तो बापा करके फीर से स्थापन करें न, बाकी कोई धर्म स्थापक, बाकी कोई धर्म स्थापक, धर्म और रज्य स्थापन नहीं करते, एक परम पिता करके धर्म और रज्य एक साथ स् अभी बिनाश का समय है ना बिनाश का रेभी पुरित बुद्धी बन परे है सारी लोग और तुम्हारी पुरित बुद्धी है तुम पंडब संप्रदाय हो शर्व शक्तिमान परमपित परमात्मा की तुमने शरन ली है न माया पर जित पाने के लिए तुमारा अभी चर्चा चल रहा है तुमको शहजराज्योग और ग्यान मिलता रहता है परमपित परमात्मा से बाबा कहते है तुम मुझ बाप को भूल गए हो माया ने तुमको मुझ बाप से बेमुक कर दिया है बाप बेड़ ब्रम्ह मुखदरा शिक्षा देते है माया की प्रविशत होने करण ऐसे ग्लानी की बात है लिख दिया है तो ये तो सुनते सुनते तुम सत-सत कहते आए हो तुम जानते हो राज्युग बाप के सिवाय कोई दहोदरी शिखा नहीं सकते गुरू गुशाई बिद्दन पंडित किसी का पास यह आथारिटी नहीं बाप तो है सर्ग का रचविता है न यह आत्मा ही बात करती है तुमको देही अभी बनी बनाते है इस समय तुम्हारा कित पर कुछ ना कुछ दोश्ट लगता है तो उसके लिए वो जाकर के घरी घरी गांगा स्नान करते हैं परन्तो गांगा जल से तो आत्मा का पाप काटना सके इसलिए बाबा कहते हैं देहो शोहित सब को भोलो यह इस समय तो तुम्हें महोजित बनना चाहिए आपने को आत्मा निश्चे कर मुझ परम पिता परमात्मा शिप को याद करो शिभ है तो निराकार शिप जयनती भी मनाते हैं भक्त लोग परन्तो कोई भी नहीं जानते उनका बायोगरफी उनका रूप उनका धाम उनका काम शमनात का मंदिर इतना बरा है परन्तो कौब आये है वो तो क्यो पुझ नहीं जानते तो ज़ुरुर कोई शरीर में आये होंगे तो तुम मौनशु है ना? तुम मौनशु का साथ बात करने के लिए तो मौनशु का भाषा ही होना चाहिए शर्बोबिपी के ग्यान ने सब बातों को भुला दिया है अब बाबा कहते हैं स्रीमत पर चलो शिब बाबा इस सरीर में प्रभिश कर तुमको नलिज दे रहा है यो सरीर लोन लिया है लोन लिया है तुमें एराज्जुक शिखाने के लिए इस रौत में रौती बन तुमको ग्यान दे रहा है बाकी कोई घोरे गरी आदी का कोई बात नहीं जो शास्र में दिखा दिया कुरुकशत्र जुद्धो बना दिया तो उनको भागिरत अथवा नंदी गन भी कहते है कहते है भागिरत ने गंगा लई कोई माते से थोरी ही निकाल सकते है इसलिए बाप कहते है इन बेद शास्रों आदी परने से मेरी को कोई प्राप्तों नहीं कर सकते हो ये शिदा बाद बाबा ने बता दिया मेरी को तो आना है तो मुझे associated मेरी बात सुनना चाहिए तुमको आकर शरन लेते हैं, तुम आकर तुम शरनागोती होते हो, तुमको मुनुश थोड़ी ही जानते है कि रावन क्या चीज है, आप तु रावन रज्ज है ना, सभी भूल गया है, रावन क्या है, रावन तुम्हे एतना रशातल में लिया, बस तुम भूल गए हो, बिशेश वर्ल कहा जाता है, जो दुनिया सरगो था, वो बिशेश वर्ल बन गया, बिशेश वर्ल स्थपन करतने वाला है, रावन, वाइसलेस वर्ल, और था निर्वी करे दुनिया बनाने वाला है, राम, शिवावा, तु गीत भी तुम सुना है ना, शिवाए नमो, ब्र शाला है मनुश्य से देवता बनने की गौद फदरली कलेज है प्रजा पिता ब्रह्मा कुमारी इश्रिय विश्व बिद्दला है लिखा हुआ है रोज आ करके यहां परहा आ जाता है नाम ही लिखा हुआ है इश्रिय विश्व बिद्दला है एम अब्जेक्ट भी लिखी पर इसलिए बाबा के ते रात को भी जाक करके बाप को याद करो, माते पर बहुत बोज है न, बाबा हमको हम आपको ही याद करेंगे, तुम्हारा ये अनुवफ हो जाता, रियलाजेशन हो जाता, आपके पास ही आना है, फिर आप हमको सर्गों में भेज देंगे, तो बाबा का मरा बहुत निश्चय बाड़ जाता है, बाबा तुम माता उदारा सर्गों की स्थापना करते हैं, माता उदारा सर्गों की गेट खोलने बाले, तुम्हारी योग के, योग की शंती से, फिर एकुष जन्म भारत में शंती होती हैं, वहाँ माया होती नहीं, कोई दीमौत हो तो सदा शुकी रहते हैं, कोई बिशोय बईभब का कोई कौमी नहीं होगा, दहाँ अभिमान के कारण ही मुनिश्य दूखी बनते हैं, और बाप तुम को देही अभिमाने बनाते हैं, सती युग में जो देवी गुन वाले थे, वो अभी आशुरी गुन वाले बन परे हैं, अब तुम फिर से शिबालाय सर्गों का मालिक बनने के लिए बाप से बर्शा ले रहे हो, यह कलेज है, यह कलेज है, यह उनिवर्सिटी है, जब तक बिनाश हो, बाप पराते रहेंगे, क्योंकि आधा कल्प का सिर पर बहुत बोज चरा हुआ है, वो मेट नहीं है, महनत ल दुनिया है, अब तुम ब्रह्मन बने हो, ब्रह्मा की अउलाद, तुम केतने थोरे हो ना, तुम छोटे सा पोधा हो, फिर ब्रह्मन से देवता शुत्रिया बनेंगे, यह है शदर्शन चक्र, यह तुमारा मनमना भब मंत्र, इस समय तुमें बाबा तुमें प्रेजन करता यह बात शस्चर में नहीं है, ब्रह्मा के हाथ में शस्चर दिये हैं शुक्ष्म्वतन बश्ची ब्रह्मा हो ना सके, नाम है प्रजा पता ब्रह्मा, यह दुनिया में प्रजा रचना होता है, जिसको एडम, आदम कहेते हैं, तो वही इस सारे जीनलोजिकल ट्री का हैड है तो great great grandfather जिसको कहा जाता सो तुम जानते हो हम रूद्रो मला के दाने हैं हम आत्में वहाँ से आती है परमधाम से हमारा निवर्स्थान वो पक्का है हमारा परमधाम हमारा पर्मनेंट एड्रेस है हर एक आत्मा को चराशी जन्म का अबिनाशी पार्ट मिला हुआ है वो सब बाते तो पतित मुनश्यो समझ न सके पतित से पावन तो बापी बनाएंगे तो वो ही सर्वो पर दया करने वाला सर्वो दया लेडर होता है और कोई सारी दुनिया पर दया करने का लेडर बन न सके यह तो बाप ही बाप ही बनते है न बाप को तो तरस पड़ता है अब बहुत दोखी बन पड़ता है तो मैं आता हो तुमें उधार करने के लिए तुम शिक्षा देने के लिए तुम बच्छे तौन मौन धौन से भारुत की शेबा कर भारुत को सरगो बनाते हो जैसे गांधी ने फरणार से रज्जो हाथ में लिया परुंतु वो तु है मरीगो तृष्णा के समान और भी माया भी फरणार है ना आधा कलपों से माया रज्जो तुमारी से ले लिया माया रज्जा बन गया बाप आकर इन से छुराते हैं माया से तुमें मुक्त करते हैं माया राबंद का जैल से तुमें छुराते हैं माया ने तुमें बहुत दोखी किया है इसलिए बाबा कहते हैं मैं आता हो लिबरेट करने के लिए आप स्रीमत पर चलो एक ही उपाय है नहीं तो माया एकदम कच्छा खा जाएगी स्रीमत पर चलो तुस्रेश्ट बनो तुम ही शीप शक्ति पंडप शेना तुम्हारा वो वो टाइटल याद करना है तुम्हारा जो परमपित परमात्मा की शरन में आये हो तो बाप से बहुत का बर्शा लेने के लिए कितना क्लियार बात बापा समझाते हैं एकोश पिरी देवी दवताव का रज्य चलता है तुम आते हो सर्ग का मालिक बनने माया ने भश्माशूर बना दिया है बापा कर ग्यान अमरित की बर्शा करते हैं बाप की सरन भी लेते हैं फिर माया ट्रेटर बना देती हैं फिर अबला उपर कितना अत्ताचार होता है अभी कोई सावरेंटी है तो नहीं बाप आकर के डीटी सावरेंटी स्थापन करते हैं सतियुगादी में महाराजा महाराणी थे अभी तो को अभी त भर्मों का रज्जयुस्टहपन करते हैं, जो आधा कलपो, तुमें कोई छिंता करने का कोई बात नहीं है. अभी तो नो रिलीजियनुं कहते हैं दर्मों को नहीं मानते हैं, इसलिए माइट भी नहीं है, अगर धर्मों होता तो माइट भी होता. तो ये भी अल्पोकल का स्वराइज जो है आपस में ही लड़ जगर करके खतम हो जाएंगे तुमको बाबा करके अमरपुरी का मालिक बनाते हैं बाप आत्मा उसे बात करते हैं तो तुमें भी रियलाइस करना चाहिए मैं आत्मा परमपित परमात्मा से अभी कानेक्ट हो रह जो बाप सर्गो का मालिक बनाते हैं उनको फारगोती दी बुद्धी का योग और कोई संग जोरा तो भश्मा शुर बन परेंगे अब तुम बेटे हो ना अपने कर्मों का खाता साफ करने पापो का बुझा बहुत है ना ये साफ करने के लिए बाप का सामने बेटे हो भारण ये जग्यों में है भगवाना कर मेहनत करते हैं तो जो मेला का प्रा है वो फाट पड़ता है इसलिए आजामिल नाम रखा है बाप का बनकर फिर फारगोती दे तो वो हुए नंबर वान आजामिल इन जैसा पाप आत्मा कोई होता नहीं इसलिए तुम बच्चों को बहुत अच्छी रिती स्रीमत पर चलना है अगर स्रीमत को छोड़ा तो माया खा जाएगी फिर कलपकल पंतर के लिए बर्षा गवा देंगे दुकी हो जाएंगे अच्छा मिठे मिठे सिकलदे बच्चों परती मात पिता बाप ददा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चे को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग नमस्ते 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 धरुना के लिए मुखोशार एक नमबर तौन मौन धौन से भरत की शेबा कर इसे शर्ग बनाना है माया नमबर दो, देही अभीमनी बनने के लिए द्यहा सहीत सब कुछ भूलना है। जो भी पुराने कर्मों का खाता है उसे युगोबल से साफ करना है, विकरमाजित बनना है, बर्धान, एक बाबा शब्दों की स्मृति द्वारा कौमजूरी शब्दों को शमाप्त करने वाले श संसकार शबाब की, तो यही कहते हो कि मेरा विचार ऐसा कहता है, मेरा संसकार ही ऐसा है, लेकिन जो बाब का संसकार संकल्पों सो मेरा ऐसा होना चाहिए। शमर्तों की निशानी ही है बाब समन, यह बहुत बड़ा एक्जामपल तुम इस समन लेते हो और तुम कम्प्रीट ह तो संकल्पो बोल होर बात में बाबा शब्दो नेचरल हो और कर्म करते करण करावनहर की स्मृती हो तो बाबा के आगे माया अर्थत कमजूरी आने ही सकती स्लोगन जिसके पास गंभीरोता की विशेशता है तो उन्हें हर कर्जों में शतो शिद्धी प्रप्त होती हैं ओम श में गड़न दो और मां गल्टी आने हैं जिसाल में घयक हो और में आने हो जिए आने ही ड्रेश टाल को सब जिए हो तो जड़ित हैं अरूंगल हो उन्येग जिए हो रग धावीरोता ही